रीशी भी देने वाला है लक्षमी को डिवोश्चन ने बता दे भाक लक्षमी के आने वाले एपिसोड में आपको क्या कुछ देखने को मिलने वाला है यहाँ पर दिखेंगे रीशी बहुत गुस्से में आजाएगा यह जान करके लक्षमी नहीं है साइन किया पहले तो रिशी को यकीन नहीं होगा और वो सारा ज़्या मलस्का के उपर लगाएगा कि तुमने ही इसमें साइन किया मलस्का बताती है कि मैंने नहीं किया अगर तुम्हें यकीन नहीं आ रहा तो जाका तुम खुद लक्षमी से पूछ लो यहां देखेंगे शालू और बानी दोनों लक्षमी से कहते हैं कि तुमने आखिरकार ऐसा क्यों किया तब यह वहां पर लक्षमी उन्हें समझाती है कि मुझे रिशी से मिलना है उसे बात करना और इससे जादा अच्छा कोई तरीका नहीं अब रिशी कोट में आएगा तो मैं असे मिलूंगी मैं अपनी मन की बात रिशी को बता पाऊंगी कि आखिरकार मैं क्या चाहती हूँ यहां पर देखेंगे कि लक्षमी भी यह सब कुछ को सो समझकर की होती है यहां पर देखेंगे रिशी घर से बहार निकल जाता है और पहुंच जाता है लक्षमी के घर में पहुंचने के बाद जोर जोर से दर्वाजा पटकने लगता है लक्षमी जैसे आती है दर्वाजा खुलती है रिशी को देकर चौक जाती है रिशी वहाँ पे लक्षमी से जादा बाते नहीं करता है सीधे सीधे पूसता है क्या लक्षमी तुमने डाइवोस पेपर में साइन किये थे तब लक्षमी बता देने वाली है कि हाँ मैंने साइन किये थे यह सुनकर रिशी को आने व पीछे पीछे जाएगी यहां देखी घर की और निकलने लगता है लेकिन बहुत ही कुछ वाला नहीं थे हैं लुक्ष में खड़ी होती उसके तरफ गुश्य में देखता है और कार में बैठ कर चला जाता हुच्छ नहीं करते हैं यहां पर मलस्का उसके पीछी जाएगी और रिशी को रोकने की कोशिश करेगी क्योंकि रिशी आग कुछ नहीं देख रहा होता है रोट पे बस घुस्से में भागा जा रहा था रादी को पी यकिन नहीं होता है कि लक्षिमी ने सच में डाइवोस पेपर साइन कर दिया और इतना ही ने रिशी ने भी साइन कर दिया यहां पर यह सब चान के घर वाले भी काफी जागत चौंक जाने वाले हैं